Good morning students, welcome back to botany class. आज हम इस पेपर की टेरिडोफाइट और जिम्नोस्पर्म पेपर की लास्ट जो यूनिट है हमारी वो शुरू करने जा रहे हैं, जिसमें कि हमें फॉसिल्स के बारे में पढ़ना है और टाइप्स ऑफ फॉसिल्स हम इसमें पढ़ेंगे और इसके अलावा हम फॉसिल प्लांट्स कुछ पढ़ेंगे, कुछ प्रिमिटिव टेरिडोफाइट्स भी पढ़ेंगे और कुछ जिम्नोस्पर्म भी पढ़ेंगे। उनमें से एक प्लांट है राहीनिया, जो कि प्रिमिटिव प्लांट है। इसके बारे में आज ये वीडियो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। सबसे पहले हम देखते हैं क्लासिफिकेशन राहीनिया का क्या है, कौन से प्लांट ग्रुप में ये आता है। तो ये टेरिडोफाइट है और ये अब नहीं पाया जाता, मतलब प्रिमिटिव है, मतलब पुराना प्लांट है, पहले कभी पाया जाता था। क्लासिफिकेशन हम देखते हैं, साइलोफाइटा का मेंबर है ये, डिवीजन साइलोफाइटा है इसका, क्लास है इसकी साइलोफाइटीने, ऑर्डर साइलोफाइटेल्स है और जीनस राहीनिया है। अब आते हैं एक्सटर्नल मॉर्फोलॉजी में कि बाहरी संरचना जो है इसकी किस प्रकार की होती है। तो प्लांट जो है राहीनिया हर्बेशियस प्लांट है। दो स्पीसीज मेनली इसमें पाई जाती हैं, एक है राहीनिया मेजर और दूसरी स्पीसीज है राहीनिया ग्वैन वेन वेंगाई। तो राहीनिया मेजर जो है वो करीब 50 सेंटीमीटर है हाइट में और 1.5 से 6 एम एम उसका डायमीटर होता है। और अगर हम गुआन वेंगाई की बात करते हैं तो गुआन वेंगाई जो है वो 20 सेंटीमीटर है हाइट में और 1 से 3 सेंटीमीटर उसका डायमीटर होता है। प्लांट की मॉर्फोलॉजी के बारे में ये तो हमने दो स्पीसीज जो हैं इसकी उसके बारे में बात करी। अब हम बात करते हैं कि प्लांट में क्या-क्या पाया जाता है। अगर हम बाहरी रूप से देखते हैं तो प्लांट में एक तो राइजोम होता है जो कि सबटेरेनियन है, मतलब नीचे ज़मीन के नीचे फैला हुआ दिखता है, और उसकी कुछ अपराइट ब्रांचेज हैं जो कि एरियल ब्रांचेज हैं या एरियल शूट कहलाती हैं, और वही एरियल शूट्स जो हैं वो फोटोसिंथेटिक होते हैं। रूट्स इसमें नहीं पाई जाती हैं, रूट्स की बजाय इसमें राइजोम्स पाए जाते हैं जो कि राइजॉइड्स पाए जाते हैं जो कि राइजोम्स पे लगे हुए होते हैं, और राइजॉइड्स जो हैं यहाँ पर वह यूनिसेलुलर होते हैं। एरियल जो इसका शूट है वो सिलेंड्रिकल होता है, लीफलेस होता है, लीफ नहीं पाई जाती है, और एरियल शूट में डायकॉटोमस ब्रांचिंग आप देख सकते हो। देखिए जैसे ये दोनों स्पीसीज के चित्र यहाँ पर दे रखे हैं आपको, राहीनिया मेजर जो कि थोड़ा बड़ा है, 50 सेंटीमीटर करीब है, और राहीनिया गुआन वेग वेघनाई है इसका नाम। राहिनिया ग्वैन वेघनाई जो है करीब 20 सेंटीमीटर लंबा है। तो आप देखें इसके अंदर कि नीचे आपको राइजॉइड्स दिखाई, राइजॉइड्स नहीं सॉरी राइजोम है ये, और इसमें देखिए छोटे छोटे राइजॉइड्स लगे हुए हैं जो कि यूनिसेलुलर स्ट्रक्चर है। एब्जॉर्प्शन, पानी का एब्जॉर्प्शन के काम आता है, एंकॉचमेंट के काम आता है। फिर ये एरियल शूट है, ये तो सबटेरेनियन राइजोम हो गया, ये एरियल शूट है। एरियल शूट जो है वो आप यहाँ देख सकते हैं, ये डाइकोटोमसली ब्रांच्ड है। ऊपर से देखिए डाइकोटोमस ब्रांचिंग इसमें आपको सब जगह दिखाई दे रही है। लीव्स इसमें नहीं पाई जाती हैं, आप देखिए ये प्लांट लीफलेस है। और थोड़ा सा फ़र्क ये है कि ग्वैन वेंगाई जो स्पीशीज़ है, वेघनाई जो स्पीशीज़ है, ग्वैन वेघनाई के अंदर आपको एडवेंटिशियस ब्रांचेस भी दिखाई देती हैं, जबकि मेज़र के अंदर आपको नहीं दिखाई देती। और जो इसकी अपाइसेस हैं उनके ऊपर आपको स्पोरेंजिया दिखाई दे रहे हैं। ये देखिए स्पोरेंजिया इसमें दिखाई दे रहे हैं। तो मेज़र जो है उसके एरियल शूट स्मूथ होता है, जबकि गुआन वेघनाई जो है उसमें एडवेंटिशियस ब्रांचेस पाई जाती हैं, एरियल शूट पे भी और राइजोम पे भी। ये जैसा मैंने आपको बताया ये एडवेंटिशियस ब्रांचेस हैं यहाँ पे। फिर आते हैं ब्रांचेस जो हैं वो वेजिटेटिव प्रोपगेशन का काम करती हैं, मतलब अगर ब्रांच टूट के कहीं नीचे गिर जाती है तो नया प्लांट बनाने में वह सक्षम होती है। जो टिप है एरियल ब्रांचेस के उनके ऊपर टर्मिनल स्पोरेंजियाज पाए जाते हैं, उनका भी आपको मेज़रमेंट दे रखा है, ट्वेल्व एम एम लेंथ है और फोर एम एम उनका डायमीटर होता है। ये देखिए आप चित्र में देख सकते हैं, ये देखिए ये स्पोरेंजिया, ये इसका स्पोरेंजिया है। फिर आते हैं हम इंटरनल स्ट्रक्चर पे। ये तो हमने एक्सटर्नल स्ट्रक्चर पढ़ा था। इंटरनल स्ट्रक्चर अगर हम पढ़ते हैं तो हम राइजोम और एरियल शूट के बारे में सबसे पहले जानेंगे। तो राइजोम और एरियल शूट जो है यहाँ पर वो तीन भागों में हम उसको विभाजित कर सकते हैं, एपिडर्मिस, कॉर्टेक्स और स्टील। एपिडर्मिस जो है वो आउटर मोस्ट लेयर होती है, आपको पता ही है, वन सेल थिक है वो, और उसमें थिन क्यूटिकल भी पाया जाता है। एरियल शूट्स में ये जो एपिडर्मिस है इनमें बीच बीच में स्टोमेटा पाए जाते हैं, जबकि राइजोम जो है उसमें स्टोमेटा नहीं पाए जाते। एपिडर्मिस के बाद कॉर्टेक्स रीजन आता है। कॉर्टेक्स रीजन दो भागों में विभाजित है, outer cortex and inner cortex. Outer cortex जो है वो एक से चार सेल तक थिक हो सकता है, थिन वॉल्ड सेल का बना हुआ होता है और उसमें कोई भी इंटरसेलुलर स्पेस नहीं पाई जाती है। जबकि इनर कॉर्टेक्स जो है वो उसके अंदर लार्ज इंटरसेलुलर स्पेसेस पाई जाती हैं, सेल्स के अंदर क्लोरोप्लास्ट पाया जाता है और क्योंकि उसमें क्लोरोप्लास्ट पाया जाता है तो माना जाता है कि फोटोसिंथेसिस का काम ये कॉर्टेक्स के सेल्स करते हैं। एंडोडर्मिस और पेरिसाइकिल यहाँ पर एब्सेंट होती है।
अब आते हैं हम स्टील पे। तीन, हमने तीन भाग बताए थे आपको, एपिडर्मिस, कॉर्टेक्स और स्टील। तो स्टील सबसे अंदर वाला भाग है, सेंटर पोर्शन है, और ये जो स्टील है यहाँ पर वह प्रोटो स्टील है, मतलब पिथ नहीं पाया जाता। इस प्रकार के स्टील को हम हैप्लो स्टील भी कहते हैं। जाइलम जो है वो ट्रैकीड्स का बना हुआ होता है और फ्लोएम जो है उसमें सीव प्लेट्स नहीं पाई जाती क्योंकि ये प्रिमिटिव प्लांट है। तो इसमें बहुत सारे कैरेक्टर्स आपको नहीं मिलेंगे जो कि आपको अब अब जो टेरिडोफाइट्स हैं उनमें देखने को मिलते हैं। जैसे कि अब आप देखिए कि ये हमने इंटरनल स्ट्रक्चर आपको राइजोम का बताया, जिसमें कि सबसे बाहर आउटर मोस्ट लेयर है एपिडर्मिस, जिसके ऊपर क्यूटिकल लगा हुआ है। एक सिंगल लेयर्ड है एपिडर्मिस की। फिर आते हैं हम कॉर्टेक्स पे। Outer cortex and inner cortex में विभाजित होता है। आउटर कॉर्टेक्स एक से चार सेल तक थिक हो सकता है और विदाउट इंटरसेलुलर स्पेसेस है, देखिए कोई स्पेस नहीं पाई जाती। और ये जो है आपका इन, इनर कॉर्टेक्स जो है इसके अंदर आपको इंटरसेलुलर स्पेसेस दिखाई दे रही है। जाइलम है और अंदर स्टील है। स्टील में आप देखिए पिथ नहीं है, बिल्कुल बीच में जाइलम है और उसके चारों तरफ फ्लोएम की लेयर, फ्लोएम जो है वो पाया जाता है। तो इस प्रकार का स्ट्रक्चर है ये आपका राइजोम का, आ, या आप कह सकते हो एरियल शूट का भी स्ट्रक्चर इसी प्रकार का होता है। अब अगर आप स्पोरेंजिया का एलएस देखना चाहें तो स्पोरेंजिया का एलएस में आपको दो ही चीज़ें आपको दिखाई देगी यहाँ पर। यहाँ पर एक तो स्पोरेंजियल वॉल दिखाई देगी, अभी पूरा मैं अच्छे से डिस्कस भी करूँगी इसको। एक स्पोरेंजियल वॉल आपको दिखाई देगी और अंदर जो कैविटी है उसके अंदर, कैविटी जो है उसके अंदर स्पोर टेट्राड्स दिखाई देंगे, जो कि चार स्पोर्स जो है टेट्राहेड्रल अरेंजमेंट के अंदर लगे हुए होते हैं। रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर यहाँ पर क्या है, स्पोरेंजिया ही है, जिसका एलएस का स्ट्रक्चर मैंने अभी आपको बताया। सिंगली बॉर्न होता है ये एपाइसिस पे, जो हमने एरियल शूट्स देखे थे उसके एपाइसिस पे। हर एक जो स्पोरेंजियम है वो ओवल या स्लाइटली सिलेंड्रिकल होता है। और अगर हम एलएस काटते हैं तो फाइव सेल्ड थिक वॉल होती है इसकी, पाँच सेल थिक वॉल होती है। आउटर मोस्ट जो लेयर होती है वो एक सेल थिक होती है, जिस जो कि क्यूटिकुलराइज्ड होती है, क्यूटिकुलराइज्ड एपिडर्मिस उसमें पाया जाता है। और इसके बाद जो मिडिल लेयर होती है वो थ्री सेल थिक होती है, three cell thick middle layer पाई जाती है, जो कि थिन वॉल्ड सेल्स की बनी हुई होती है। इनर मोस्ट इसमें जो लेयर है वो टैपिटम कहलाती है। टैपिटम आपको पता होगा, पहले भी आया है। टैपिटम जो है वो नरिशिंग लेयर होती है, जो कि अंदर जो स्पोर्स बन रहे होते हैं उनको नरिशमेंट प्रोवाइड करती है। तो वॉल जो है उसके, जो वॉल है उसके अंदर की तरफ में एक स्पेशियस कैविटी पाई जाती है, जिसको कि स्पोरेंजियल कैविटी कहते हैं।
और उसमें कोई कॉल्यूमेला वगैरह नहीं है, मिडल कोई एक्सेस नहीं है उसमें, सिर्फ वो एक कैविटी ही है जिसमें कि बहुत सारे स्पोर्स पाए जाते हैं। हाँ, स्पोर्स जो हैं वो सभी एक समान होते हैं, मतलब कि राहिनिया होमोस्पोरस कंडीशन फॉलो करता है, होमोस्पोरस होता है राहिनिया। और आप इसमें देखेंगे, जैसा कि हमने चित्र में भी देखा था पीछे, टेट्राहेड्रल अरेंजमेंट में टेट्राड्स में स्पोर्स लगे हुए होते हैं, जो कि उससे अनुमान लगाया जा सकता है कि इनमें रिडक्शनल डिवीजन होता होगा और हर एक जो स्पोर है वो हैप्लॉइड होता है और प्लांट जो है वो डिप्लॉइड होता होगा। स्पोरोफिटिक जनरेशन है ये, और उससे ही जब स्पोर बनता होगा तो वो हैप्लॉइड स्पोर मियोसिस के द्वारा ही बन सकता है। यहाँ पर कोई मैकेनिज्म नहीं है स्पोरेंजियम डेहिसेंस का, मतलब स्पोरेंजियम किस प्रकार से फटता है उसका कोई मैकेनिज्म नहीं है, स्पोर जैसे बाहर निकल सकता है उससे। जो स्पोर जो बाहर निकलता है वो एक तरीके से वॉल का डिसइंटीग्रेशन, वॉल जो है फट जाती है उसी के कारण निकलता है और बाहर आ जाता है। तो इस तरीके से हमने यहाँ पर रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर में स्पोरेंजिया के बारे में आपको बताया। और यहाँ पर ये कहा जाता है कि कोई डेफिनेट प्रूफ नहीं है कि गैमेटोफाइट है भी उसका, मतलब उसका कोई प्रूफ ही नहीं मिला है, तो इसलिए हमको उसके बारे में जानकारी नहीं है। तो आप इस चित्र में भी देख सकते हैं, देखिए ये एरियल शूट है, एरियल शूट पे ये स्पोरेंजिया लगा हुआ है और स्पोरेंजिया के अंदर ये स्पोर्स आप देख रहे हैं, इंटरनल वॉल है ये जो टैपिटम कहलाती है। और ये रॉक पे बताया है क्यों, क्योंकि ये एक तरीके से प्रिमिटिव प्लांट है, पुराना पहले कभी पाया जाता था। तो ये आपको आपको जब टाइप ऑफ फॉसिल्स में पढ़ाऊँगी उसमें देखोगे आप कि बहुत सारे फॉसिल्स जो हैं वो एज मार्किंग रॉक्स पे भी पाए जाते हैं। तो अलग अलग टाइप्स हैं, वो हम डिस्कस करेंगे बाद में। तो यहाँ पर हमने ये स्पोरेंजियल वॉल देखी पांच लेयर की, जिसमें कि आउटर लेयर जो है वो वन सेल थिक थी, मिडिल लेयर थिक थी और अंदर एक लेयर टेपिटम की बनती है। और उसके अंदर ये कैविटी है, इस कैविटी के अंदर बहुत सारे स्पोर्स हैं जो कि स्पोर टेट्राड के फॉर्म में लगे हुए होते हैं और एक स्पोर आप देखते हैं इस तरीके का आपको दिखाई देता है। तो ये सारी जानकारी आपको मैंने राहिनिया की दी है। ये राहिनिया का ही प्लांट है, आप इसमें भी देख सकते हो। तो आपको बेसिकली राहिनिया शॉर्ट नोट के हिसाब से आता है बहुत बार। तो शॉर्ट नोट के अंदर राहिनिया का शॉर्ट नोट लिखिए। तो राहिनिया का शॉर्ट नोट अगर पाँच नंबर का शॉर्ट नोट है तो उसमें आपको क्लासिफिकेशन लिखना चाहिए, मॉर्फोलॉजी डायग्राम बनाना चाहिए, मॉर्फोलॉजी के बारे में बताना चाहिए। बहुत छोटा सा है डायग्राम, डायग्राम भी आप बनाएंगे आपको बहुत अच्छे नंबर मिल जाएंगे। तो आपको डायग्राम, मॉर्फोलॉजी वाला डायग्राम बनाना चाहिए। फिर आपको इसका रूट, सॉरी राइजोम का या एरियल शूट का डायग्राम और एल एस स्पोरेंजिया का डायग्राम बनाना चाहिए और उसके बारे में एक्सप्लेन कर देना चाहिए। जितना मैंने आपको ये पढ़ाया है, ये सारा आप उसमें लिख सकते हैं। तो इस प्रकार से ये हमने एक जेनरा और कंप्लीट कर लिया है इस वीडियो में। अगले वीडियो के अंदर हम दो या तीन जेनरा और बचे हैं। अगले वीडियोस में लगातार मैं आपको वो सारा, सारे जेनरास बता दूँगी और उसके बाद हम फॉसिल्स के बारे में भी आपको जानकारी देंगे। कोई भी चीज़ अगर आपको नहीं समझ में आती, कोई डाउट है, आप पूछ लीजिए। और स्टूडेंट्स, मैं आपको रिक्वेस्ट करती हूँ, मैं देख रही हूँ कि सेकेंड ईयर के स्टूडेंट्स वीडियोज़ इतना नहीं देख रहे हैं, प्लीज़ इनको देखिए, क्योंकि महाविद्यालय कब खुलेंगे हमें नहीं पता है, इसी माध्यम से हमें पढ़ना है। और जिन भी स्टूडेंट्स ने अभी भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ सब्सक्राइब करिए, क्योंकि पुराने वीडियोज़ आप तभी देख पाएंगे जब आप चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। Thank you so much.